यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के निरिक्षण का तरीका है सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं पी-म ने खुद ओन दी स्पॉर्ट जाकर बारीकी से मृत्यू वाले पुल की रिपोर्ट खुद तयार की यही तो है नरेंद्र मोधी की वर्किंग स्टाइफ 134 बेगुनाहूं की मृत्यू का कारण क्या है घटना इस्थल के निरिक्षण से ही तस्वीर पूरी तरह से साफ हो सकती है स्पेशल टीम इन्वेस्टिगेशन मोबरी के जूलते पुल की इन्वेस्टिगेशन में जुटी है शुरुवाती जाच रिपोर्ट भी प्रधानमंत्री को बताई गई लेकिन मोधी ने खुद जूल तो पुल की साइट पर जाने का फैसला किया ताकि घटना कैसे हुई, पुल कैसे गिरा, लापरवाही किस किस जगे हुई प्रधान मंत्री ने खुद समझा घटना इस्थाल के निरिक्षन के बाद मोधी हॉस्पिटल पहुँचे ताकि हाथसे का शिकार बन चुके लोगों से डायरेक्ट बात कर सकें ये पता चल सके कि आखिर घटना के वक्त क्या हुआ था मोधी ने सभी मरीजों से मुलाकात की वन टू वन बात की जखमी लोगों की आप बीती सुनी इसके बाद पीम रेस्क्यू टीम से मिले वही रेस्क्यू टीम जो खटना के बाद तुगों को बचा रही थी मोधी ने रेस्क्यू टीम से पूरा हाल जाना हाथ से में अपनों को गवा चुकी बच्ची का दर्थ समझा और उसके बाद एक्षन के लिए जिले के एसपी दफ्तर में इमर्जेंसी मीटिंग बुलाई मोदी ने अपनी रिपोर्ट मोरभी के अफसरों को पढ़ा दी यानि एक्षन में लीपापोती की कोई गुझाइश नहीं है